जय हिंद बच्चों, Apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम class 7th में चैप्टर सेकंड डिस्कस करेंगे, स्टडी करेंगे। हमारा सेकंड चैप्टर है the earth and the changes on it. तो हम पृथ्वी के बारे में और उसमें क्या चेंजेस होती है इसके बारे में स्टडी करेंगे इस चैप्टर में। चैप्टर शुरू करने से पहले आपको रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करें। तो ये शुरू करते हैं चैप्टर को। The surface of the earth never remains the same. देखिए जो अर्थ का सरफेस है, जो तला है, जो अर्थ है हमारी, वो उसका सरफेस कभी भी सेम नहीं रहा। It constantly undergoes changes. इसमें देखिए आहिस्ता आहिस्ता कॉन्स्टेंटली लगातार चेंजेस होते रहते हैं। The changes can be sudden और ग्रेजुअल। ये चेंजेस क्या है, सडन मीन एकदम से भी हो सकते हैं और ग्रेजुअल मीन आहिस्ता आहिस्ता भी हो सकते हैं। तो the sudden changes originate from inside the earth. जो एकदम से चेंजेस होते हैं, ओरिजिनेट होते हैं, वो क्या है, अर्थ के अंदर से होते हैं। जैसे कि due to volcanoes, volcanoes mean कहीं पे ज्वालामुखी फटने से, और अर्थक्वेक एक्टिविटीज कहीं पे भूकंप आने से जो चेंजेस होते हैं, जो सडन चेंजेस होते हैं। These forces bring the radical changes and are easily visible. इनसे क्या है, देखिए काफ़ी ज़्यादा चेंज आते हैं रेडिकली उसकी फोर्स से अपने अर्थ के सरफेस पे, जो कि हम इजीली देख सकते हैं। देखिए कहीं पे वोल्कनीज होगा, ज्वालामुखी फटेगा, हम आसानी से पता लग जाता है कि यहाँ पे ज्वालामुखी फटा है, चेंज पता लगता है एकदम से, वो फास्ट चेंज होता है। On the other other hand, दूसरी तरफ some changes are very slow, कुछ चेंजेस बहुत स्लो होते हैं, धीमे होते हैं, and take place gradually over a long period of time. उसके लिए बहुत समय लगता है उनको प्रॉपर वे में होने में उस चेंज को। This could be due to the natural forces. इसमें देखिए क्या है, carrying of soil by rain water. तो रेन वाटर देखिए कई सालों में जो सॉइल है उसको आहिस्ता आहिस्ता बहा लिया जाता है। Change in the course of the river, एक रिवर है, देखिए एक नदी है, उसका जो डायरेक्शन है वो कहाँ से फ्लो होती थी, उसके फ्लो में आहिस्ता आहिस्ता समय के साथ क्या है चेंजिंग हो सकती है। हो सकता है वो कहीं और की तरफ चल जाए उस आने वाले सालों में। Winds carrying soil particle with them, तो विंड जो है, हवा जो है, आहिस्ता आहिस्ता जो पार्टिकल लेके जाएगी वो देखिए आहिस्ता आहिस्ता स्लो स्लो क्या है चेंज करेगी और उसमें समय लगेगा। तो बात करते हैं human factors can play an equal importance role in the changing the surface of the earth. देखिए जो हमारा ह्यूमंस का रोल है वो भी देखिए इक्वली इंपॉर्टेंट है चेंज करने में, क्योंकि हम भी चेंज कर रहे हैं किसको, surface of the earth. Examples क्या है, देखिए कटिंग डाउन ऑफ फॉरेस्ट, हम फॉरेस्ट को जंगलों को काट रहे हैं, जिसके हम जिससे क्या है हम अर्थ का सरफेस चेंज कर रहे हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, अपना रोड्स बनाकर, सड़कें बनाकर हम उसका सरफेस चेंज कर रहे हैं अर्थ का। ब्रिज बनाकर, रेलवे लाइन्स बनाकर उसका सरफेस चेंज कर रहे हैं। लार्ज स्केल माइनिंग, बड़े स्केल पे माइनिंग करके खड्डे पैदा कर रहे हैं। बिल्डिंग ऑफ डैम, डैम बनाने से पीछे पानी इकट्ठा हो रहा है, जिसके कारण उसका जो सरफेस वो चेंज हो रहा है। पहले वो लैंड था, वो वाटर बॉडीज बन गई पीछे ज़्यादा।
In this chapter we will discuss about the process. हम इन्हीं प्रोसेसेस के बारे में बात करेंगे जो इन्वॉल्व हैं इसमें ब्रिंगिंग द ग्रेजुअल चेंज, जो कि आहिस्ता आहिस्ता चेंज लेके आएंगे। तो मीन हम उन उन चेंजेस के बारे में नहीं करेंगे जो फास्ट होते हैं, हम उन चेंजेस की बात करेंगे इसमें जो अर्थ की सरफेस पे स्लो होते हैं। तो ग्रेजुअल चेंजेस की बात करेंगे अर्थ के सरफेस पे। तो फर्स्ट बात करते हैं इसमें एक्सटर्नल प्रोसेस, जो बाहरी प्रोसेसेस हैं जिनका हम जो बाहर से हैं। तो देखिए any process working on the earth surface, कोई भी प्रोसेस जो वर्क कर रही है अर्थ के सरफेस के ऊपर एंड ब्रिंगिंग चेंजेस, और उन पे चेंजेस कर रही है, इनमें तब्दीली ला रही है, इनमें चेंज ला रही है, is known as external process. उसको कहते हैं बाहरली प्रोसेस, कोई बाहर से। एक्सटर्नल प्रोसेस में lower the level of the land by wearing away the rock particle. देखिए इसमें क्या हो सकता है, एक्सटर्नल प्रोसेस में हो सकता है विधि में कि हमारा जो लैंड का लेवल था वो लो हो गया, पहले हाई थी लैंड वो लो हो गई, कारण wearing away the rock particles, मिट्टी के जो कण थे वो घिस गए, वो रॉक क्या थी वियर आउट हो गई, वहां से टूट के चली गई, जिसके कारण उसका जो लेवल था वो लोअर हो गया। It can also raise the level of the land, और हो सकता है कहीं पे क्या है जमीन नीची थी वो बढ़ जाए, जैसे कि नदियों में मान लीजिए मिट्टी चली जाए तो नदियों का एरिया जो है नदियाँ फिलअप हो जाएंगी मिट्टी से, तो इनका लेवल था रेज हो गया, और जहाँ से मिट्टी बही वहाँ पे लेवल डाउन हो गया। तो where the soil particles are deposits, जहाँ पे डिपॉजिट हो जाएंगे सॉइल पार्टिकल्स वहाँ पे क्या है लैंड हाई लेवल की हो जाएगी, ऊंची हो जाएगी और लेवल रेज हो जाएगा, और जहाँ पे सॉइल जो है जहाँ से इरोज होगी वियर आउट होगी वहाँ पे लेवल कम हो जाएगा। तो एक्सटर्नल प्रोसेसेस में क्या है देखिए, include changes on the account of weathering and gradation. तो देखिए एक्सटर्नल प्रोसेसेस में क्या है, वेदरिंग प्रोसेसेस हैं और ग्रेडेशन प्रोसेस, इनको डिस्कस करते हैं। एक do you know है, देखिए जियोमॉर्फोलॉजी क्या होती है, साइंस होती है स्टडी करने की लैंड फॉर्म्स को। लैंड फॉर्म मीन देखिए कहीं पे पहाड़ हैं, कहीं पे प्लेन एरियाज हैं, कहीं पे डेजर्ट्स हैं, कहीं पे प्लेटियर्स हैं, तो अलग अलग तरह की फॉर्म्स है हमारी, तो उसकी स्टडी के लिए जो साइंस होती है उसको कहते हैं जियोमॉर्फोलॉजी। तो बात करते हैं वेदरिंग प्रोसेस की। तो देखिए the term weathering means process that breaks down the rocks into smaller particles. Weathering का मतलब होता है एक ऐसी प्रोसेस जो रॉक्स को, जैसे कि रॉक दिखा रखी पिक्चर में, आहिस्ता आहिस्ता उसको छोटे छोटे हिस्सों में बांटती रहेगी, छोटे छोटे हिस्सों में। तो इसमें क्या होता है, इंक्लूड्स इरोजन एंड डिपोजिशन। तो एक चीज क्या है, इरोजन मीन वहां से घिसेगी और डिपॉजिट मीन और कहीं जाके क्या है डिपॉजिट हो जाएगी, इकट्ठी हो जाएगी। They disintegrate as they are expose to the all type of weather condition. ये देखिए किस लिए होते हैं, सभी वेदर कंडीशंस के कारण। जैसे ही मौसम बदलता है उससे क्या है इस पे असर होता है, जो रॉक है वो इरोज होगी और डिपॉजिट होगी। तो effect of weathering can be seen on the stone monuments and buildings where the piece of stone get flaked off and iron railing get rusted. तो देखिए वेदरिंग मीन मौसम का असर जो है हम देख सकते हैं, सी कर सकते हैं कहाँ पे, स्टोन के मोन्यूमेंट्स पे, जो पत्थर की इमारतें हैं, बिल्डिंग्स हैं, उनके ऊपर भी देख सकते हैं। देखिए छोटे छोटे जो पीसीज होते हैं, फ्लैक्ड मीन जैसे कि रंग उतर जाता है घर, घर से, पपड़ी उतर जाती है, इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता उतरता रहता है वो उनके फ्लैक्स मीन टुकड़े से। इसी तरह रे-, आयरन की रेलिंग्स है, मान लो आयरन की कुछ बनी हुई रेलिंग्स है, उस पर देखिए रस्टिंग के कारण आहिस्ता आहिस्ता जो आयरन है वो, अ, जंग की फॉर्म में निकलता रहता है। तो इस तरह से वेदरिंग प्रोसेस जो है वो इस तरह से रिमूव करती है इसको। तो बात करते हैं डू you know में। ग्रेडेशन का मीन्स होता है लेवलिंग ऑफ द लैंड, कि लेवल करना लैंड को। It occurs in two ways, ये दो तरह से होती है, एग्रेडेशन एंड डिग्रेडेशन। तो एग्रेडेशन एंड डिग्रेडेशन दो तरीके हैं। एग्रेडेशन क्या है? Adding of sediments and raising the level of land. मान लीजिए कहीं पे जो लेवल था लैंड का वो अप हो गया, मीन्स वहां पे पानी के कारण, हवा के कारण मिट्टी वहां पे आ गई, एक्स्ट्रा मिट्टी आ गई, तो वहां पे लेवल अप हो गया, उसको कहते हैं एग्रेडेशन। और डिग्रेडेशन क्या है? Means breaking and wearing away the sediments and lowering the level. कहीं पे मिट्टी थी वो क्या है, पानी से या हवा से क्या है बह गई वहां से, तो वहां से क्या है जो लेवल था लैंड का वो डाउन हो गया, उसको कहते हैं डिग्रेडेशन, उसकी डिग्रेड हो गया। जैसे कि किसी प्रमोशन होती है, हम कहते हैं प्रमोशन हो गई, हाई लेवल पे चला गया। और डिमोशन होती है मीन्स उसकी, उसको नीचे ला दें वो किसी पोस्ट से, तो उसको कहते हैं लोअर कर दिया, उसको डिमोशन कर दिया। इसी तरह अपना लेवल का बढ़ जाना, रेज हो जाना एग्रेडेशन है, और नीचे आ जाना लेवल का डाउन हो जाना, वहां से कुछ चीज़ वियर आउट हो जाना, उसको डिग्रेडेशन कहते हैं। तो बात करते हैं इसमें सेकंड चीज इरोजन की। इरोजन क्या है या डिनुडेशन क्या है? Gradual wearing and carrying away of the all those loose particles of the disintegrated rocks with which lie expose to the earth surface by weathering agents of degradation. तो देखिए इरोजन का मतलब क्या है, जितने भी ग्रेजुअल आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअल में आहिस्ता आहिस्ता वियर होती रही, रॉक टूटती रही, और जो लूज पार्टिकल्स थे वो सारे के सारे रॉक के क्या है उससे अलग हो गए, और उससे क्या है वो उसका जो एरिया था वो एक्सपोज हो गया, वेदरिंग मीन्स अपना मौसम के डायरेक्ट कंटेक्ट में आ गया। और उसके क्या, इससे क्या है एजेंट्स ऑफ डिग्रेडेशन, जो एजेंट्स थे मीन जो मिट्टी अब टूट गई थी रॉक की, वो किसके थ्रू जाएगी, या तो रनिंग वाटर पानी के साथ बह जाएगी, या विंड के साथ फ्लो हो जाएगी, जब मूविंग आइस कहीं पे आइस मूव हो रही है तो उसके साथ कुछ और टुकड़े भी चले जाए रॉक्स के, या सी वेव जहाँ पे सी है देखिए आसपास चट्टानें होती हैं, तो सी वेव्स उस चट्टानों में लग लग के हिट कर करके वहाँ का क्या है उसके जो पार्टिकल्स है रॉक के उनको लूज कर देगी और उसको अपने साथ ले जाएगी, जिसको कहते हैं हम वेदरिंग, जो स्लो प्रोसेस है, ग्रेजुअल बियरिंग है। तो बात करते हैं इसमें देखिए डिपोजिशन की। डिपोजिशन मीन कहाँ कहीं पे जाके जम जाना, पोजीशन को डी लेना, दोबारा पोजीशन ले लेना। तो deposition refers to the laying down of sediments which have been carried out the from the distant parts of the earth surface by various agents of degradation. तो देखिए जितने भी ये सेडिमेंट्स थे, जो लूज सैंड थी या लूज रॉक के पार्टिकल्स थे, वो देखिए कैरी किए गए थे डिस्टेंट मीन दूर दूर की जगहों पे, अर्थ के सरफेस पे, एक जगह से दूसरी जगह वो ये जो सेडिमेंट्स थे, छोटे छोटे लूज पार्टिकल्स थे जो रॉक से टूटे थे, वो किसके द्वारा, एजेंट्स ऑफ डिग्रेडेशन, जैसे कि रनिंग वाटर से, विंड से, आइस से, सी वेव से, वो क्या थे वहां से चले गए और कहीं और चले गए, तो उसको कहते हैं डिपोजिशन। तो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस ऑफ डिपोजिशन, एक जगह से वो रॉक पार्टिकल्स को का दूसरी जगह जाके जम जाना, फॉर्मेशन हो जाना सॉइल का अदर प्लेसेस पे का डिपोजिशन। तो रेट जो है कि किस स्पीड पे होता है ये erosion takes place depend upon the temperature of place. ये देखिए भी इरोजन जो है वहाँ से जो चीज़ है वो किस रेट पे वहाँ से ब्रेक डाउन होगी, वेयर आउट होगी, वो डिपेंड करता है वहाँ के टेम्परेचर पे कि उस जगह का टेम्परेचर कैसा है, वेजिटेशन वहाँ पे पेड़ पौधे कैसे हैं, रेनफॉल कैसी है और स्लोप कैसे है, उसका ढलान कैसी है लैंड की, सॉइल कैसी है वहाँ की और चेंजेस कैसे हैं लैंड यूज में। तो मैं कहने का मतलब देखिए टेम्परेचर ज़्यादा होगा और रात को क-, कम होगा तो देखिए ज़्यादा जो रॉक से सुंगड़ेंगी फैलेंगी, जिसके कारण वो ज़्यादा डिग्रेडेशन होगी। और देखिए वेजिटेशन कवर ज़्यादा है तो कम जो मिट्टी उड़ेगी, क्योंकि जो वेजिटेशन है जो पौधे हैं उसको पकड़ के रखेंगे। रेनफॉल ज़्यादा होगी तो देखिए सीधी सी बात है रेनफॉल के कारण ज़्यादा मिट्टी जो वहाँ से फ्लो होगी। स्लोप अगर देखिए पैरेलल है ऐसी है तो ठीक है, अगर वो ढलान पे है तो देखिए ज़्यादा मिट्टी इरोज होगी पानी के कारण। और सॉइल की टाइप है, अगर लूज सॉइल है जल्दी इरोज होगी, अगर सॉइल बढ़िया है क्ले टाइप है तो कम होगी। इसी तरह change in land use, land को लगातार यूज़ कर रहे हैं एक ही काम के लिए तो हो सकता है वहाँ पे उसकी फर्टिलिटी लूज हो जाए तो उससे भी डिग्रेडेशन बढ़ जाए। तो बात करते हैं एजेंट्स की जिसके कारण मिट्टी एक जगह से दूसरी जगह कटती है, जिसकी बात की थी जैसे पानी की, हवा की, इनकी बात करेंगे। Running water, it is important agent of degradation. तो देखिए ग्रेडेशन का सबसे इंपॉर्टेंट जो एजेंट है ग्रेडेशन का वो है अपना पानी। ग्रेडेशन मीन्स लेवल को डाउन करना। तो river like any living form, जैसे कि लीव है, रिवर, रिवर जो है लिविंग फॉर्म में है, हैज ए लाइफ साइकिल, इसमें लाइफ साइकिल लाइफ है। It takes birth a mountain और हिल, ये एक माउंटेन या हिल से क्या है अपना जन्म लेती है और becomes large when it met by number of tributary, और जैसे जैसे आगे इसमें से और नदियाँ जुड़ती रहती हैं, इसमें से निकलती रहती हैं, ये फ्लो होती है प्लेन एरियाज में and finally ends with the sea. तो देखिए कहने का मतलब क्या है, जो नदी है, नदी क्या है एक माउंटेन से, एक हिल से पैदा होती है, वहाँ से बर्फ पिघलने से नदी नाले बनते हैं, वहाँ पे वो काफ़ी नैरो होती है। तो आहिस्ते आहिस्ते जैसे वो आगे बढ़ती है उसमें और छोटी छोटी नदियाँ मिल जाती हैं, जिससे वो विशाल नदी बन जाती है आगे प्लेन्स में, प्लेन्स में प्लेन एरियाज में, और एंड पे वो प्लेन एरियाज को क्रॉस करके कहाँ पे सी में चली जाती है, चाहे बे ऑफ बंगाल में चल जाए चाहे अरेबियन सी में चला जाए। तो इस तरह से देखिए ये बात कही गई है नदी की। तो देखिए बात कर रहे हैं अर्ली स्टेज में क्या होता है, स्टार्टिंग स्टेज में रिवर इज यंग, जो रिवर है वो यंग है, मीन वो बच्चे की तरह है, जवान है। It flows over the steep mountain, ये तीखी जो देखिए ढलान होती है ना, बिल्कुल स्टीप ऐसे तेज ढलान वाली जगहों से आएगी। Where its rate of erosion is maximum, देखिए सीधी सी बात है, पानी अगर ढलान में से आएगा ऊपर से बड़ी फास्ट स्पीड पे आएगा तो उसमें इरोजन मीन वो चीज़ों को मेटल वहाँ की रॉक्स को ज़्यादा इरोज करेगा, ज़्यादा उसको घिसाई करेगा। तो due to down cutting work of the river, क्योंकि रिवर डाउन कटिंग करती आ रही है, it forms a useful features like, तो क्या होगी आई शेप या वी शेप की वैलीज बनाएगी। मीन्स ऐसे देखिए नदी जहाँ से आएगी तो देखिए ऐसे फ्लो करती आएगी तो बी शेप का उसका पाथ होगा, अगर उसको नदी को सुखा दें तो नीचे वी शेप का पैटर्न मिलेगा, जैसे कि आजकल नदियाँ नाले बनाए जाते हैं गवर्नमेंट द्वारा ईंटें लगा के वी शेप के होते हैं, उस तरह की शेप मिलेगी या आई शेप की। तो ये मिलती है जहाँ पे नेचुरली वाटरफॉल होते हैं, वहाँ आप देख सकते हो।
एज देखिए फिर एज जैसे ये अब अब ये नदी जो है अपना पहाड़ों को क्रॉस करने के बाद जैसी जो प्लेन एरियाज में एंटर करेगी, जहाँ पे प्लेन एरियाज है, जहाँ पे स्टीप नहीं है, प्लेन एरियाज हैं, वहाँ पे क्या होगी, it comes to stage of majority. ये मेजोरिटी मीन्स स्लो हो जाएगी। अब अब देखिए अपनी तरह जिस तरह बचपन में था बच्चा तेज भागता है, तो अपना माउंटेन्स पे क्या थी, नदी थी, स्पीड पे थी, और उसका साइज भी छोटा था बच्चे की तरह। अब जैसी वो जवान होगी, इक्कीस साल की होगी, जैसे लड़का लड़की हो जाते हैं, उनकी स्पीड भी कम हो जाती है। अब वो बच्चों की तरह नहीं खेलते हैं, थोड़ी स्पीड हो, इस तरह इसकी जो स्पीड है प्लेन एरियाज में रिवर की, वो भी स्लो हो जाएगी। लेकिन इसका वॉल्यूम जो है वाटर का वो बढ़ जाएगा, इसमें पानी की तादाद बढ़ जाएगी। और इससे क्या है, स्लोप ऑफ द लैंड जो है डिग्री, अब देखिए लैंड की जो स्लोप थी वो कम होगी, पहले बहुत स्लोप थी पहाड़ों में, अब ये इसमें स्लोप मीन्स कम है, तो इससे क्या है इसकी स्पीड जो है स्लो हो जाती है रिवर की। तो ड्यूरिंग दिस स्टेज जो रिवर क्या है, रिवर हम कहते हैं इसको, रिवर कहते हैं मींडर्स। तो देखिए ये वाली बात है, ये मींडर्स दिखा रखा है। देखिए यहाँ पे क्या है, रिवर जो है आहिस्ता आहिस्ता अब जो प्लेन एरियाज में आ गया, अब इसका स्लो हो गया स्पीड और इसकी जो वॉल्यूम बढ़ गया, अब जिसको मींडर्स कहते हैं इस स्टेज को। तो नेक्स्ट स्टेज क्या है देखिए, बिफोर मीटिंग द सी, अब सी में जाने से पहले, समुद्र में जाने से पहले, river becomes large and sluggish and get divided into several tributaries. तो जैसे आगे नदी जो जाएगी समुद्र में, तो जो आगे छोटे छोटी ट्रिब्यूटरीज में बट जाती है ऑटोमेटिकली। कोई पानी बहुत हो जाता है तो एक जगह से पानी फ्लो नहीं हो पाता, वो पानी और रस्तों से भी फ्लो होना शुरू हो जाता है, जिसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज। तो अब ये क्या है, ओल्ड स्टेज पे चलेगी, मीन्स जो नदी थी वो बट गई, उसको हिस्से हो गए, उसके टुकड़े हो गए, अब उसको ओल्ड स्टेज बुढ़ापा आ गया उसका। तो river thus deposit silt sand sediment, जो भी उसने उठाया हुआ था अपने साथ, मिट्टी वगैरह सिल्ट वगैरह, वो एक लार्ज एरिया के पास क्या है डिपॉजिट कर देगी। यहाँ पे जैसे दिखा रखा है सेडिमेंट्स को डिपॉजिट कर देगी। तो ये लार्ज डिपोजिशन जो हेल्प करेगी बनाने में डेल्टा, तो देखिए वहाँ पे क्या बनेगा, डेल्टा बन जाएगा। तो डेल्टा और गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा क्या है, सबसे लार्जेस्ट डेल्टा है वर्ल्ड का। तो इस तरह से देखिए ये बात थी रिवर की, पहाड़ों से आई, मैदानों में गई, फिर एंड पे यहाँ सी में।